Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. किसी ने हाल में ही कमेंट किया था कि यूपी कैबिनेट के ऊपर वीडियो बना दीजिए, तो ये आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होगा, चाहे वो लेखपाल का एग्जाम हो, चाहे RO/ARO का एग्जाम हो या फिर पीटी के एग्जाम, सबके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें कैबिनेट के अलावा बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की गई हैं जो आगे हम कवर करेंगे। RO/ARO या फिर पीईटी की paid test series ज्वाइन करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं या फिर हैशटैग में जो नंबर दिया है 7355459135 पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। RO/ARO में अभी तक 6 टेस्ट हो चुके हैं, इस संडे को सेवन्थ नंबर का टेस्ट होगा। सभी प्रीवियस, अ, जितने भी टेस्ट हो चुके हैं वो सभी टेस्ट और जितने इंपॉर्टेंट शॉर्ट नोट हैं वो सब आपको टेस्ट और टेस्ट के साथ ही प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। पीईटी का जो सिलेबस है वो 1 तारीख से वीडियोस सभी चालू हो जाएंगे, टेस्ट सीरीज भी एक ही से शुरू होगी और शॉर्ट नोट भी एक ही से दिए जाएंगे 1 अगस्त से। शुरू करते हैं यूपी कैबिनेट के बारे में। सबसे पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का ये जो दूसरा वाला टर्म है ये शुरू हो चुका है। तो मुख्यमंत्री ने कौन-कौन से विभाग अपने पास रखे हैं, तो गृह मंत्री जो गृह मंत्रालय वाला विभाग है वो रखा है अपने पास, आवास और शहरी नियोजन वाला विभाग रखा है, कार्मिक विभाग रखा है। तो राजस्व सहित टोटल 25 विभाग अपने पास इन्होंने रखे हैं। जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है गृह, आवास और शहरी नियोजन। आगे चलेंगे उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य, इनके पास कौन-कौन से विभाग हैं, तो ग्राम विकास और ग्राम समग्र का जितना भी अभियंत्रण वाला विकास है, ग्राम से संबंधित जितने विकास हैं वो केशव प्रसाद मौर्य के पास हैं। इसके अलावा खाद्य प्रसंस्करण इनके पास है, मनोर-, मनोरंजन है, सार्वजनिक उद्यम से जो रिलेटेड जो टैक्स होता है वो सभी केशव प्रसाद मौर्य के पास है। आगे चलेंगे अगले जो उप मुख्यमंत्री हैं जिनका नाम है ब्रजेश पाठक, इनके पास कौन-कौन सा विभाग है, तो चिकित्सा शिक्षा, स्वास्थ्य, परिवार कल्याण और मातृ और शिशु कल्याण जो विभाग है वो ब्रजेश पाठक के पास है। आगे चलेंगे जल शक्ति मंत्रालय काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये स्वतंत्र देव सिंह के पास है। आगे है गन्ना विकास मंत्रालय, ये चौधरी लक्ष्मी नारायण के पास है। पशुपालन और दुग्ध विकास धर्मपाल के पास है। पीडब्ल्यूडी विभाग किसके पास, पास है, तो जितिन प्रसाद के पास। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेबी रानी मौर्य, जो पहले उत्तराखंड की गवर्नर भी रह चुकी हैं, राज्यपाल रह चुकी हैं, उनके पास विभाग है महिला कल्याण मंत्रालय का, अब उत्तर प्रदेश में। इसके अलावा मत्स्य का विभाग है संजय निषाद के पास। समाज कल्याण, अनुसूचित जाति और जन, जनशक्ति कल्याण का जो विभाग है वो असीम अरुण के पास है। कृषि मंत्री कौन है, सूर्य प्रताप शाही उत्तर प्रदेश के। बेसिक शिक्षा मंत्री हैं संदीप सिंह। पंचायती राज मंत्री हैं भूपेंद्र चौधरी। तो ये कैबिनेट वाले मंत्री काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। इसके अलावा कुछ और चीज़ें polity के अंतर्गत जो पूछी जा सकती हैं वो यहाँ डिस्कस करेंगे। अब यहाँ पे अंतरिम सरकार का गठन देख लेते हैं कब हुआ था, तो 2 सितंबर 1946 में हुआ था। और ये आने वाले किसी भी एग्जाम्स के लिए टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, इसलिए इसको ध्यान से देखिएगा। संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी, तो 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। पहले जो अस्थायी अध्यक्ष बने थे संविधान सभा के वो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा बने थे। उसके बाद 11 दिसंबर 1946 को स्थायी सदस्य अध्यक्ष किसे बनाया गया था, तो राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था। तो पहले स्थायी अध्यक्ष पूछा जाए तो राजेंद्र प्रसाद, अस्थायी पूछा जाए तो सच्चिदानंद सिन्हा। पहली बैठक कब हुई थी, 9 दिसंबर 1946। नेक्स्ट है संविधान अंगीकृत या फिर संविधान दिवस हम किस दिन मनाते हैं? तो 26 नवंबर 1946 को हम संविधान दिवस मनाते हैं। और ये लागू कब हुआ था? 26 जनवरी 1950 को, जिस दिन हमारा गणतंत्र दिवस होता है। सांविधिक सलाहकार कौन थे उस टाइम पे? तो बी एन राव थे। संविधान सभा में कितनी महिलाएं शामिल थी? तो 15 महिलाएं शामिल थीं। अब कुछ प्रमुख समितियां थीं और उनके अध्यक्ष मैचिंग वगैरह में पूछे जाते हैं। तो संघ संविधान समिति, इसके जो अध्यक्ष अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू थे। संघ से रिलेटेड कुछ भी आएगा उसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे। संचालन और नियम समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। इसके अलावा जो प्रारूप समिति को ड्राफ्टिंग समिति कमेटी भी कहा जाता है। मौलिक अधिकार और अल्पसंख्यक वाली जो समिति थी उसके अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। मूल अधिकार की जो उप समिति थी, यहाँ पे उप समिति की बात की जा रही है, ये थे जे बी कृपलानी इसके अध्यक्ष। अल्पसंख्यक उप समिति के जो अध्यक्ष थे एच सी मुखर्जी थे। संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष थे वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल। अब भाग भी पूछे जाते हैं कि कौन सा भाग किस विषय से संबंधित है, तो टोटल 22 भाग हैं। वैसे अगर टोटल लिया जाए जो ए बी सी डी ऐसे जोड़ दिया जाता है उस तरह से 25 भाग हो जाते हैं, लेकिन अगर मूल रूप से देखा जाए तो केवल 22 भाग हैं, बाद में बाकी जोड़े गए थे। पहला भाग जो है उसमें संघ और उसका राज्य क्षेत्र, दूसरे में ये काफ़ी पूछा जाता है, दूसरे में आता है नागरिकता, तीसरे में पूछा जाता है क्या क्या है तीसरा, तो मौलिक अधिकार है, तीसरा है मौलिक अधिकार। चौथा है नीति के निदेशक तत्व, ये आता है चौथे में। फिर मूल कर्तव्य, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये है चार ए में, फोर ए में। संघ सरकार किस में रखा गया है, किस भाग में, तो संघ सरकार को पाँचवें नंबर पर रखा गया है, राज्य सरकार को छठवें नंबर पर। पहले संघ आएगा पाँचवें पे, फिर राज्य सरकार आएगी छठवें नंबर पे। अब एक कौन सा भाग जो निरसित कर दिया गया है, सातवां भाग अब हटा दिया गया है संविधान से। आठवें भाग में क्या है, तो संघ राज्य क्षेत्र, यहाँ पे हमने संघ की बात पाँच में कर ली थी, राज्य सरकार की बात छः में कर ली थी, सात कुछ नहीं है, आठ में संघ राज्य जो यूनियन टेरिटरीज होते हैं उनके बारे में। अब पंचायत किसमें, ये लेखपाल के एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो पंचायत है नौवें भाग में, नगर पालिका नाइन ए में है, नाइन बी में क्या है, सहकारी समितियाँ, ये तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नाइन में पंचायत, नाइन ए में नगर पालिका, नाइन बी में सहकारी समितियाँ। आगे चलेंगे भाग दस में क्या है, तो अनुसूचित जाति और जनजाति से संबंधित जो क्षेत्र आते हैं वो भाग दस में आएंगे। भाग ग्यारह में संघ और राज्यों के बीच संबंध आएगा, ये और बारह में ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेखपाल के एग्जाम के लिए, बाकी जो पहले वाले थे वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। बारहवें में आएगा वित्त, संपत्ति, संविदाएं और वाद, ये जो चीज़ें हैं ये RO/ARO exam के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे चलेंगे तेरहवें नंबर पे भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य और समागम की स्वतंत्रता। फिर चौदह नंबर पे आएगा संघ और राज्यों के अधीन सेवाएं, ये भी इंपॉर्टेंट है, चौदह नंबर संघ और राज्यों के अधीन सेवाएं। पंद्रह भी इंपॉर्टेंट है, पंद्रह में आता है निर्वाचन, जो हर एग्जाम में लगभग पूछा जाता है।
फिर 16 नंबर पे कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंध। 17 में आता है राजभाषा, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 18 में आता है आपात उपबंध, तो आपातकाल के बारे में किसमें है, किस भाग में, 18 नंबर में। फिर आता है यहाँ पे 19 नंबर, ये प्रकीर्ण के लिए, 20 नंबर संविधान संशोधन के लिए। ये वो बीसवां वाला इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे 17 और 18 इंपॉर्टेंट है। 17 है राजभाषा, 18 है आपात उपबंध, 20वां है संविधान संशोधन। उसके बाद यहाँ पे 21वां नंबर आता है अस्थायी विशेष उपबंध, अस्थायी विशेष उपबंध 21 नंबर। 22 में आता है संक्षिप्त नाम, उसके बाद प्रारंभ और निरसन, ये सभी 22 में आते हैं। कुछ ही इसमें इंपॉर्टेंट है, उसको ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं, अब आते हैं कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं। आर्टिकल 52 है भारत के राष्ट्रपति से संबंधित, फिफ्टी, 55 है यहाँ पर राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित। भारत का राष्ट्रपति आएगा बावन में, पचपन में आएगा राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति। 57 में आता है राष्ट्रपति की पुनर्निर्वाचन की पात्रता, मतलब एक बार कोई राष्ट्रपति रह चुका है दोबारा भी बन सकता है, ये किस में आएगा, 57 में आएगा, सत्तावन में आएगा। फिर आर्टिकल अट्ठावन में क्या है, राष्ट्रपति पद की योग्यता क्या होनी चाहिए, जैसे कि 35 साल वगैरह, ये सब चीज़ें किस में दी हैं, तो अट्ठावन नंबर में दी हैं। फिर 60 में क्या है, राष्ट्रपति की शपथ, राष्ट्रपति शपथ किसमें है, 60 में। राष्ट्रपति पर महाभियोग जो काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है 61 में है। राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति किसमें है, 72 में, बहत्तर में। फिर 74 में है राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी, तो मंत्रिपरिषद का उल्लेख किसमें है, 74 में। 75 में क्या है, प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा किसी भी विजेता पार्टी से, जो जिसको बहुमत मिला होगा उस पार्टी से एक नेता चुनेगा और वो एक प्रधानमंत्री के रूप में होगा। कौन नियुक्त करेगा, राष्ट्रपति नियुक्त करेगा। किस आर्टिकल में, 75। आगे चलेंगे 76 में क्या है, ये भी पूछा जाता है, महान्यायवादी या फिर अटॉर्नी जनरल कहते हैं इसको, जो कि सरकार का वकील होता है, किसमें है, आर्टिकल 76 में, छिहत्तर नंबर पर। फिर आता है संसद, ये 79 में है। 80 पे है राज्यसभा, 81 पे है लोकसभा। जो बड़ी वाली जो सदन होती है उसको राज्यसभा कहा जाता है, जो छोटी सदन होती है उसे लोकसभा कहा जाता है। यहाँ पे मेंबर्स की बात नहीं हो रही है, जो एक बुजुर्गों की एक संस्था कही जाती है उसे राज्यसभा कहा जाता है, इसलिए इसे बड़ा माना जाता है। तो ये हो गया अस्सी नंबर। फिर 81 पे आएगा लोकसभा। आगे चलेंगे 108 नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट है आर्टिकल नंबर, इसमें है संयुक्त बैठक का प्रावधान। अगर किसी भी बिल में जो मतभेद हो रहा है, कोई एक सामान्य बिल है उसमें मतभेद हो रहा है, तो संयुक्त बैठक का भी प्रावधान है 108 के अंतर्गत। और इसकी अध्यक्षता कौन करेगा, अध्यक्षता करेगा लोकसभा का अध्यक्ष। ये बैठक होगी संयुक्त बैठक, इसकी अध्यक्षता लोकसभा का अध्यक्ष करेगा। और इस संयुक्त बैठक कौन बुलाएगा, तो राष्ट्रपति बुलाएगा। आगे चलेंगे, धन विधेयक किसमें आता है, तो 110 नंबर पे। 112 पे क्या है, तो वार्षिक वित्तीय विवरण, जिसे हम नॉर्मल लैंग्वेज में बजट बोल देते हैं, लेकिन बजट शब्द का उल्लेख संविधान में कहीं नहीं है, तो इस तरह की क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 117 में है वित्त विधेयक, 123 में अध्यादेश है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। 124 में सुप्रीम कोर्ट के बारे में बताया गया है। 148 में सीएजी के बारे में बताया गया है, जिसे कहते हैं नियंत्रक और महालेखा परीक्षक।
148 में आता है। राज्य राज्यपाल किसमें आता है? तो 155 में आता है, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा दो में अंतर्राज्यीय परिषद का उल्लेख किया गया है। आर्टिकल 338 में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के बारे में बताया गया है। 38 338 ए में राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का गठन की बात की गई है। फिर तीन सौ बावन में क्या है? आपातकाल। 356 में है राष्ट्रपति शासन। 360 में है वित्तीय आपातकाल। तीनों एक साथ याद रखिए, बावन, छप्पन और साठ। आगे चलेंगे, संविधान संशोधन किसमें आता है? तीन सौ अड़सठ में, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये आर्टिकल है। इसके अलावा वित्त आयोग ये आता है 280 में। आर्टिकल 312 क्या है? तो ये है अखिल भारतीय सेवाएं। तो इतने आर्टिकल्स काफ़ी बार बार एग्जाम में रिपीट करते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। RO या फिर या फिर पीईटी की test series ज्वाइन करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाकर आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर हैशटैग में जो नंबर दिया है उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। पहले पूरा डिटेल लिंक पे जाके आप देख लीजिए, उसके बाद ही ज्वाइन करेगा। Thank you so much watching Breaktime Classes.